हाय एवरीवन, कैसे हो प्यारे बच्चों। तो आज अपना एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं C LANGUAGE के बारे में। इसके जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके ऊपर ध्यान देंगे हम। और हमने सबने कॉलेज के अंदर तो पढ़ा है, लेकिन पेपर के अंदर क्या पूछा जाता है उसके बारे में बात करनी है अब हमें। अब यहाँ पर सी प्रोग्रामिंग की डेफिनेशन लिखी है। एग्जाम के अंदर कई बार होता क्या है कि आपको इस प्रोग्रामिंग की जो डेफिनेशन है इसके अंदर से सवाल उठा के दे देते हैं कि जो सी प्रोग्रामिंग है हमारी, जो C LANGUAGE है, क्या वो हाई लेवल लैंग्वेज है, लो लेवल लैंग्वेज है, मिड लेवल लैंग्वेज है, किस टाइप की लैंग्वेज है, क्या वो प्रोसीजरल है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, क्या वो जनरल पर्पस है या कैसी है। तो <clears throat> पहली लाइन ध्यान से पढ़ो, सी प्रोग्रामिंग हमारी क्या है, general purpose procedural high level language है। क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज है। अब C LANGUAGE के बारे में ये भी पता होना चाहिए कि C LANGUAGE हमारी केस सेंसिटिव है या नहीं है। तो C LANGUAGE हमारी केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। किसने डेवलप किया था, तो इसको डेवलप किया था डेनिस एम रिची ने। किस ईयर के अंदर किया था, 1972 के अंदर किया था भैया। ठीक है, कहाँ पे किया था, तो बेल लैब्स के अंदर किया था। और किसके लिए बनाया गया था, तो भैया इसको बनाया गया था यूनिक्स OPERATING SYSTEM को डेवलप करने के लिए बनाया गया था। ठीक है, अब जो सी इन्वेंट की गई थी वो किसके लिए, किसका OPERATING SYSTEM लिखने के लिए, यूनिक्स का OPERATING SYSTEM लिखने के लिए की गई थी। पहली बार इंप्लीमेंट कहाँ की गई थी, तो पहली बार इस पीडीपी 11 कंप्यूटर के ऊपर की गई थी। पीडीपी 11 कंप्यूटर के ऊपर 1972 के अंदर की गई थी। C LANGUAGE के बारे में पूछ ले कि ये सक्सेसर किसकी है, तो आपको बताना है कि ये बी लैंग्वेज की सक्सेसर है। किसकी सक्सेसर है, बी लैंग्वेज की सक्सेसर है। कब इंट्रोड्यूस हुई थी, 1970s के अंदर इंट्रोड्यूस हुई थी। अब इसको फॉर्मलाइज्ड यानी कि इसको मान्यता कब मिल गई, इसको मान्यता मिली थी 1988 के अंदर। किसने दी थी, American National Standard Institute ANSI ने दी थी। ठीक है, द यूनिक्स OPERATING SYSTEM. अब आपसे पूछ ले कि ऐसा कोई OPERATING SYSTEM बताओ जो C LANGUAGE के अंदर ही लिखा गया हो, तो उसका आंसर आपके सामने लिखा है कि the Unix operating system was totally written in C language, totally written in C language. ठीक है, इतनी बात क्लियर, किसी को कोई डाउट? बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके अंदर कि C LANGUAGE किसकी सक्सेसर है, तो बी लैंग्वेज की है। किस ईयर में आई थी, 1972 में। किसने बनाई थी, डेनिस एम रिची ने बनाई थी। कैसी लैंग्वेज है, जनरल पर्पस है, प्रोसीजरल है और हाई लेवल लैंग्वेज है। तो ये पॉइंट्स हमें आने चाहिए। अब बात करते हैं कि जो सी प्रोग्राम है basically consist of following parts. C program आखिर जो हमारा बनाते हैं हम प्रोग्राम, वो किस किस पार्ट से मिलकर बनता है, तो उसके अंदर एक होता है प्री प्रोसेसर कमांड, फंक्शंस का यूज़ करते हैं, वेरिएबल्स का यूज़ करते हैं, स्टेटमेंट्स और एक्सप्रेशंस का यूज़ करते हैं और कमेंट्स का भी यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल देखें, ये जो हैश इंक्लूड लिखा है ये हमारा क्या है, ये प्री प्रोसेसर क्या है, ये प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है। ये ये इंट मेन, मेन का क्या है ये, अच्छा मैं ये पूछता हूँ कि अगर आपसे एग्जाम के अंदर ये पूछ लें कि एक प्रोग्राम के अंदर कितने फंक्शन हो सकते हैं, तो मिनिमम कितने फंक्शन होते हैं? मिनिमम एक फंक्शन तो होता ही होता है मेन का, मिनिमम एक फंक्शन तो मेन का होता ही है जिसके अंदर आप अपनी बॉडी बनाते हो। और ये प्रिंट एफ क्या है, तो ये प्रिंट एफ भी हमारा फंक्शन है। ऐसे ही जो स्कैन एफ होगा तो वो स्कैन एफ क्या होगा, वो भी हमारा एक फंक्शन होगा। और रिटर्न क्या करता है, टर्मिनेट करता है मेन फंक्शन को। क्लियर? तो उसी के बारे में लिखा हुआ है हमारा कि hash include S T D I O dot is a pre processor command which tells, जो बताती है कंपाइलर को कि इंक्लूड करना है हमें किसे, इस S T D I O dot H file को क्या करना है, इंक्लूड करना है। इंट मेन क्या है, एक मेन फंक्शन है जहां पर प्रोग्राम हमारा एग्जीक्यूशन करना शुरू करता है। अब कमेंट्स के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, कुछ इस टाइप से, फॉरवर्ड स्लैश है या बैकवर्ड स्लैश है, पहले तो मुझे ये बताओ। और इसके साथ क्या यूज़ किया गया है, तो स्टार ना बोल के आप इसको बोलें एस्टेरिक तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर यहाँ पर दोबारा से प्रिंट एफ के बारे में बता दिया इन्होंने कि प्रिंट एफ हमारा अनदर फंक्शन है सी के अंदर, जो क्या करता है, डिस्प्ले करने का काम करता है हमारा स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, रिटर्न जीरो, टर्मिनेट क्या करता है मेन फंक्शन को, और वैल्यू क्या रिटर्न करता है हमें, जीरो वैल्यू रिटर्न करता है। अब बात करते हैं प्रिंट एफ और स्कैन एफ फंक्शन की। प्रिंट एफ और स्कैन एफ फंक्शन की। अब प्रिंट एफ और स्कैन एफ फंक्शन में देखोगे तो इनका काम कहाँ पे होता है, या तो ये इनपुट करने के काम आते हैं या ये आउटपुट करने के काम आते हैं। या तो भैया ये आपके कीबोर्ड से डेटा को लेते हैं या फिर ये आपको स्क्रीन के ऊपर डेटा दिखाते हैं। तो the print F function, the print F function and the scan F function are used for input and output in C language. Input और आउटपुट के काम आते हैं। दोनों ही फंक्शन हमारे इनबिल्ट लाइब्रेरी फंक्शन हैं। दोनों ही फंक्शन हमारे कैसे फंक्शन हैं, inbuilt library function. Point note किया जाए हुजूर, इनबिल्ट लाइब्रेरी फंक्शन है, which are defined in S T D I O dot H header file. इसके अंदर डिफाइन किया गया इनको S T D I O dot H header file के अंदर। इसी वजह से हम लिखते हैं hash include S T D I O dot H. अगर हम इसको ना लिखें, अगर हम इसको ना मेंशन करें तो क्या हमारा स्कैन एफ प्रिंट एफ फंक्शन चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। अब बात करें प्रिंट एफ फंक्शन की, तो प्रिंट एफ फंक्शन क्या कहता है कि मेरा काम है आउटपुट देने का।
मेरा काम क्या है? आउटपुट देने का। It prints the given statement to the console और स्क्रीन। ये क्या करता है? जो भी हमारा डेटा होता है उसको कहाँ पर प्रिंट कर देता है? स्क्रीन के ऊपर। जो आपको आउटपुट दिखता है, जो आउटपुट आप लाना चाहते हो वो किससे आता है? हमारा प्रिंटफ फंक्शन से आता है। सिंटैक्स देखें तो प्रिंटफ का सिंटैक्स कुछ ऐसे होता है। हमें लिखना होता है पहले प्रिंटफ, फिर उसके बाद हमें ब्रैकेट स्टार्ट करना पड़ता है। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद हम क्या करते हैं, डबल कोटेशन मार्क लगाते हैं और उसके बाद अगर यहाँ पर हमें कुछ इनपुट कराना है तो उसके लिए जब फॉर्मेट स्पेसिफायर देंगे तो उसका फंक्शन अलग होगा। तो यहाँ पे क्या कर रही हैं, ये कह रहे हैं कि फॉर्मेट स्ट्रिंग और कोमा लगा के आर्ग्यूमेंट लिस्ट के बारे में इन्होंने डाल दो इसके अंदर। अब ये फॉर्मेट स्ट्रिंग हमारी कौन कौन सी हो सकती है? परसेंट डी। परसेंट डी किसके लिए यूज़ की गई? इंटीजर के लिए यूज़ की गई है। ऐसे ही परसेंट सी हम किसके साथ यूज़ करते हैं? कैरेक्टर के साथ। फिर परसेंट एस स्ट्रिंग के लिए, परसेंट एफ हमारा फ्लोट के लिए। तो इन फॉर्मेट्स ये हमारे क्या कहलाते हैं? इनको हम कहते हैं फॉर्मेट स्पेसिफायर। इनको हम क्या कहते हैं? फॉर्मेट स्पेसिफायर। क्योंकि बिना इनके हमारे जो सी है उसको पता नहीं चलता कि जो डेटा हमने डाला है वो इंटीजर टाइप का है या फ्लोट टाइप का है या फिर वो कैरेक्टर टाइप का है या वो स्ट्रिंग टाइप का है। ठीक है, तो इसलिए इनको लगाना हमारे लिए कंपलसरी होता है। स्कैनएफ फंक्शन की बात करें तो स्कैनएफ फंक्शन क्या कहता है कि मेरा काम है इनपुट लेने का। स्कैनएफ फंक्शन क्या कहता है कि मेरा काम है इनपुट लेने का। ये क्या करता है? It reads the input data from the console. अब जो कंसोल के ऊपर डेटा है उसको क्या करता है, ये रीड करता है। अब इसका सिंटैक्स दिखा दिया, हमने लिखा स्कैनएफ, ब्रैकेट ओपन किया, फॉर्मेट स्ट्रिंग, अगर परसेंट डी है तो परसेंट डी आएगा और फिर उसके बाद हमारी आर्ग्यूमेंट लिस्ट जो भी है वो आ जाएगी। यानी कि आप जो वेरिएबल के अंदर नंबर दोगे, ए डालोगे, बी डालोगे, कोई फंक्शन डालोगे तो वो चीज़ आपकी यहाँ पर आ जाएगी। अब यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर आपको एक प्रोग्राम दे दिया है। जैसे कि सबसे पहले हमने हेडर फाइल लगाई S T D I O dot H, किस लिए काम आती है? तो भैया स्कैन एफ और प्रिंट एफ फंक्शन के लिए काम आती है। पहली बात सीख कर आए हैं अभी हम। फिर हमने क्या किया, इंट मेन फंक्शन को चालू कर दिया है। हमने क्या कर दिया है, इंट मेन फंक्शन को चालू कर दिया है। अब फंक्शन की बॉडी डिक्लेयर करनी थी, इसलिए हमने करली ब्रेसेस स्टार्ट कर दी कि अब इस मेन फंक्शन के अंदर जो भी काम होगा इस ब्रैकेट के अंदर होगा। HTML पढ़ के आए थे, HTML के अंदर हम बॉडी के अंदर कुछ भी लिखते थे, बॉडी के अंदर कुछ भी लिखते थे। तो बॉडी के अंदर कुछ भी लिखने के लिए हम क्या करते थे, बॉडी यहाँ से ओपन करते थे और उसके बाद बॉडी को हम लास्ट में जाके क्लोज करते थे। क्लियर है? क्लियर है ना? बॉडी यहाँ पर हमारी ओपन हो जाती थी, फिर उसके बाद यहाँ पर हमारी बॉडी जाकर क्लोज हो जाती थी। अब मैंने यहाँ पर स्मॉल बी लिया है, यहाँ पे कैपिटल बी लिया है HTML के अंदर, तो क्या ये केस सेंसिटिव हुई या नॉट केस सेंसिटिव है, क्या ये केस सेंसिटिव है या नॉट केस सेंसिटिव है। तो आपने कहा था कि HTML हमारी नॉट केस सेंसिटिव है, इसके अंदर छोटा बी भी काम कर जाता है, बड़ा बी भी काम कर जाता है, दोनों का काम एक ही होता है। ठीक है, कैपिटल लेटर्स को भी यूज़ कर सकते हैं हम और स्मॉल लेटर्स को भी यूज़ कर सकते हैं। हमने अपनी बॉडी ओपन कर ली करली ब्रेसिस से, फिर उसके बाद ये इंट लिखा है। अब ये इंट का काम क्या है, तो इंट हमारा क्या है, डेटा टाइप। इंट हमारा क्या है, डेटा टाइप, कि हम जो ये आगे ये नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, इसके अंदर ऐसी क्या वैल्यू डालना चाहते हैं, ऐसी क्या वैल्यू इंसर्ट करेंगे या क्या स्टोर करेंगे, वो चीज़ हमारी क्या बताता है, ये वाला डेटा टाइप बताता है। और ये बताता है कि भैया अगर तुमने मेरे को यहाँ पे इंट लिया है ना, तो तुम्हारा काम है मेरे अंदर वन टू थ्री कुछ इस तरीके की डिजिट डालने का। ये नहीं कि यहाँ पर आप मुझे इंट ले लो और आप डालो यहाँ पर ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव, लेकिन मैं काम तो यहाँ पर इंटीजर वाला करूँगा, इसका मतलब मैं तो इसको ही गिनने वाला हूँ। ठीक है, फिर हमने आगे लिया प्रिंटफ फंक्शन और उसके अंदर डाल दिया कि कंसोल के ऊपर दिखाओ भैया कि जो यूज़र है वो क्या डालना चाहता है, एंटर आ नंबर डाल दिया, टर्मिनेट कर दिया कि मेरा काम यहाँ पे ख़त्म हो गया है। इसके लिए मैंने यहाँ पे क्या यूज़ कर लिया, सेमी कॉलन का। आगे चले स्कैनएफ लिखा। अब स्कैनएफ ने बताया कि भैया मुझे डेटा क्या लेना है, जो कीबोर्ड से डेटा आएगा, जो यूज़र मेरा प्रिंटफ पे पढ़ने के बाद एंटर आ नंबर पढ़ने के बाद जो नंबर डालने वाला है वो कैसे कहाँ पे कैप्चर करूँगा। तो उसके लिए मैंने बता दिया कि जो इंटीजर होता है उसके लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर होता है मेरा परसेंट डी और एम परसेंट नंबर, मैंने लिख दिया एम परसेंट नंबर कि इस लोकेशन पे ये क्या दे दिया मैंने, इस जो नंबर वेरिएबल था इसका एड्रेस दे दिया यहाँ पर कि यहाँ ले जाकर इसको स्टोर मार दियो। आगे चलते हैं प्रिंटफ के अंदर, प्रिंटफ लिखा, प्रिंटफ के अंदर लिख दिया क्यूब ऑफ नंबर इज, और मैंने लिख दिया यहाँ पर फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंट डी, और उसके बाद बता दिया कि इसको किस तरीके से काम करना है, number into number into number. अब क्यूब की बात करी थी तो n into n into n ही करेंगे, और उसके बाद टर्मिनेट करके रिटर्न लगाया और मेन बॉडी को यानी कि मेन फंक्शन जिसके अंदर हम लिख रहे थे उसको हमने बंद कर दिया। तो आउटपुट मेरा आया पहले कंसोल पे कि एंटर अ नंबर, ये लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ था, यही चीज़ हमारी स्क्रीन पे दिखाई थी। आपने डाला इसके अंदर फाइव, इसकी वजह से, इसकी वजह से, इस स्कैन एफ की वजह से। फिर जो नंबर प्रिंट होके आया क्यूब ऑफ नंबर इज, वो किसकी वजह से आया, इस प्रिंट एफ की वजह से, क्यूब ऑफ नंबर इज। फिर हमारे पास कॉलन आए और उसके बाद जो ये मल्टीप्लिकेशन हुई है वो रिजल्ट हमारा यहाँ पर 125 आ गया।
किसी को इतनी सी बात में परेशानी? फिर क्या कहता है कि the scanf, the scanf percent d and number statement reads integer number from the console and store the given value in number variable. ये क्या करेगी? रीड करेगी और नंबर वेरिएबल के अंदर इस वैल्यू को स्टोर कर देगी। प्रिंट एफ क्या करेगी कि इस नंबर का डिस्प्ले करने का काम करती है। अब बात करते हैं कि जो C LANGUAGE है उसके अंदर हम कमेंट्स कैसे देते हैं या कमेंट्स हमारे कितने टाइप्स के होते हैं। तो comments are use to provide information about line of code. सबको पता है कि कमेंट का यूज़ क्या करते हैं। जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, अगर हम उसको हाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कमेंट्स का यूज़ करते हैं। फॉर डॉक्यूमेंटिंग द कोड, ठीक है, डॉक्यूमेंटिंग द कोड। अब दो टाइप्स के कमेंट हैं हमारे पास, two types of comment in C. एक होता है सिंगल लाइन कमेंट और एक होता है मल्टी लाइन कमेंट, ठीक है। एक होता है सिंगल लाइन, एक होता है multi line comment. Single line comment are represented by double slash. अब जो डबल स्लैश से मेंशन किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं, सिंगल लाइन। यानी कि आपने ये खिचड़ी डाली या ये डाल दिया और उसके बाद आपने क्या कर दिया, अपना कमेंट लिख दिया, हाय दिस इज और डैश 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 डैश, और ये ख़त्म हो गया। तो ये चीज़ हो गई हमारी क्या, देखो यहाँ पर जो ये दिया है ये हमारा क्या है, यहाँ पर सिंगल लाइन कमेंट। अब इसने यहाँ पर इस प्रोग्राम को रन किया तो क्या हमें कमेंट दिखाई दिया? हम सबको पता है कि कमेंट हमारा शो नहीं होगा। फिर आते हैं मल्टी लाइन कमेंट के ऊपर। अब मल्टी लाइन कमेंट के अंदर मल्टी लाइन कमेंट डालना है अगर हमें, तो उसको डालने का तरीका क्या है, एक स्लैश फिर एस्टेरिक और उसके बीच में हमारा जो कंटेंट है वो लिखना है, उसके बाद एस्टेरिक लगा के उसको क्लोज करना है, ठीक है। और ये हमारा सिंटैक्स रेडी हो गया। जैसे कि यहाँ पर सिंटैक्स आपको दिया गया है कमेंट का, हमने क्या किया, स्टार्ट किया इसको, उसके बाद जो भी हमने कमेंट लिखना था वो कमेंट लिख दिया और उसके बाद उसको क्लोज कर दिया। अब इसका एग्जाम्पल दिखाया कि इसको हम कहीं पर भी कैसे भी डाल सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने इसको यूज़ करके दिखा दिया है। अब बात करेंगे डेटा टाइप इन C की। डेटा टाइप आखिर होती क्या है? तो डेटा टाइप की आपसे बात करूं तो आपको पता है इंट हमारी एक डेटा टाइप है, कैर हमारी एक डेटा टाइप है, फ्लोट हमारी एक डेटा टाइप है, ठीक है। तो इन्हीं डेटा टाइप्स को हमने अपनी क्लासेस के अंदर पढ़ा होगा और उन्हीं को हमें दोबारा से रिवाइज करना है। तो a data type specify the type of data. ये क्या करता है, स्पेसिफाई करता है कि जो डेटा आने वाला है वो किस टाइप का है भैया। इंट का है, इसका मतलब है कि वो इंटीजर है। अगर वो इंटीजर है तो हमें किसके अंदर डाल के रखना पड़ेगा उसको, इंट के अंदर। अगर वो फ्लोटिंग है तो जिसके अंदर फ्लोटिंग होता है वो हमारा किसके अंदर जाता है, फ्लोट के अंदर। अगर हम वहाँ पर कोई डिजिट ना लेकर, वहाँ पर कोई डिजिट ना लेके कैरेक्टर लेते हैं तो कैरेक्टर के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा, कैरेक्टर के लिए हमारे पास आ जाएगा कैर।
अब क्या कहता है कि डेटा टाइप कितने टाइप्स के होते हैं सी के अंदर, तो कुछ बेसिक होते हैं, डिराइव्ड भी होते हैं, इन्यूमरेशन वाले भी होते हैं और वॉइड वाले भी होते हैं। उनके टाइप्स देख लो। तो यहाँ पे कहा कि जो बेसिक डेटा टाइप है उसके अंदर जो कैटेगरी के अंदर आते हैं वो हमारे कुछ ये डेटा टाइप है। इंट आता है, कैर आता है, फ्लोट आता है, डबल आता है। डिराइव्ड के अंदर एरे आते हैं, पॉइंटर्स आते हैं, स्ट्रक्चर आता है, यूनियन आता है। इन्यूमरेशन के अंदर हमारा इनम आता है और वॉइड डेटा टाइप के अंदर हमारा वॉइड आता है। तो ये बात आपको आनी चाहिए। बेसिक डेटा टाइप की बात करें अब, तो बेसिक डेटा टाइप के अंदर हर चीज़ अपनी मेमोरी के अकॉर्डिंग, ठीक है, जब अगर 32 बिट OPERATING SYSTEM की बात करेंगे या 64 बिट OPERATING SYSTEM, क्योंकि हर प्रोसेसर के ऊपर इनके लिए जो स्पेस होता है वो अलग-अलग मेंशन होता है, तो ये हमारे चेंज भी हो सकते हैं। अगर हम देखें इन जनरल कि अगर 32 बिट आर्किटेक्चर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसके ऊपर एक डेटा टाइप कितनी मेमोरी साइज लेके चलता है, एक डेटा टाइप कितनी मेमोरी साइज लेके चलता है और उसकी रेंज क्या-क्या होती है। तो अब हमने यहाँ पे देखा, यहाँ पे लिखा है कि अगर कैर डाटा टाइप को हम यूज़ करते हैं तो वो मेमोरी के अंदर साइज अपनी लेता है 1 बाइट की, यानी कि अगर आप एक एच प्रेस करते हो तो वो कितना स्पेस लेगा, 1 बाइट का लेगा। और इसकी रेंज होती है हमारी माइनस वन ट्वेंटी एट से लेके वन ट्वेंटी सेवन तक। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। साइंड कैर 1 बाइट होता है और इसकी रेंज भी हमारी माइनस वन ट्वेंटी एट से लेके वन ट्वेंटी सेवन तक होती है। अनसाइंड कैर, अनसाइंड कैर के अंदर हमें क्या करना है, ना माइनस लगाना है ना प्लस लगाना है, हमें इन दोनों का टोटल करके देखना है। तो ये बनते हैं हमारे 0 से लेके 255 तक, और ये भी हमारा मेमोरी साइज लेता है एक ही बाइट का। पेपर के अंदर ये रेंज पूछ ली जाती है, पेपर के अंदर ये रेंज पूछ ली जाती है। अब वो पूछे तो आपसे इंटीजर की रेंज पूछ सकता है और पूछे तो वो कैरेक्टर की पूछ सकता है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। फिर बात करी इन्होंने कि शॉर्ट, तो शॉर्ट हमारा 2 बाइट का होता है, रेंज उसकी होती है 32,768 से लेकर 32,767 तक, माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेके बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक। साइंड शॉर्ट की बात करी तो 2 बाइट्स और ये इसकी रेंज हो गई। ऐसे ही अनसाइंड शॉर्ट, यहाँ पर देखो अनसाइंड शॉर्ट, अनसाइंड कैरेक्टर था, अनसाइंड शॉर्ट था, तो इनके अंदर क्या किया है हमने, टोटल वैल्यू जितनी होती है रेंज की वो लेकर चलते हैं। तो यहाँ पर अगर इनको प्लस करोगे तो ये बन जाती है 65,535। तो 0 से पैंतीस हज़ार, पैंसठ हज़ार पाँच सौ पैंतीस की रेंज हमारी किसकी होती है, अनसाइंड शॉर्ट की। इंपॉर्टेंट क्या है, इंट है, इंट के अंदर कितनी मेमोरी साइज यूज होती है? दो बाइट होती है। रेंज कहाँ तक है? बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ माइनस से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक की। ऐसे ही हमारे पास शॉर्ट इंट आता है जो दो बाइट साइज लेता है और उसकी रेंज हमारे सामने लिखी हुई है। और एक आपसे पूछ ले तो ये भी पूछ सकता है लॉन्ग इंट, तो चार बाइट का होता है लॉन्ग इंट। ये आपको पता, कम से कम ये याद नहीं हो आपको कि उनकी रेंज कितनी होती है। ये वाली रेंज अगर आपको याद नहीं भी होती है तो कम से कम इतना तो याद रख लो कि लास्ट में 648 यूज़ किया गया है, यहाँ पर 647, इसी से आप तुक्का वहाँ पर मार लोगे। और ये तो आपको कंफर्म होना चाहिए कि जो कैरेक्टर होता है उसकी मेमोरी साइज़ कितनी होती है, यानी कि एक डेटा टाइप कितना मेमोरी को ऑक्यूपाई करता है। कैरेक्टर लेता है एक बाइट, इंट लेता है दो बाइट, लॉन्ग इंट कितने का ले लेगा, चार बाइट का ले लेगा। तो ये आपको रिवाइज होने चाहिए, याद होने चाहिए। फ्लोट की बात करें तो फ्लोट अपनी चार बाइट लेकर चलता है, डबल आठ बाइट और लॉन्ग डबल दस बाइट लेकर चलता है। इतनी बात क्लियर है। अब बात करें वेरिएबल्स इन सी की, तो अब variable is a name of a memory location. Variable क्या होता है? मेमोरी लोकेशन का नेम है जो हम डालते हैं किसी भी नेम। जैसे कि अगर मैं कहता हूँ यहाँ पर मेरे को एक डेटा स्टोर करना है और उसका नंबर, नाम लिख दिया मैंने नंबर, तो ये क्या हो गया, ये एक वेरिएबल बन गया जो मैंने बनाया है। अब इसके अंदर मैं डेटा डालूँ, दस डालूँ या फिर मैं पाँच डालूँ या फिर मैं चार डालूँ इसके अंदर, वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है। क्या मैंने इस डेटा को कांस्टेंट किया है, क्या इसके अंदर मैं चेंजेस कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ सर। तो जो डेटा जिसके अंदर मैं चेंजेस कर सकता हूँ, जिसके अंदर मैं बार बार अलग अलग नंबर लेके आ सकता हूँ, उसको मैं क्या कहता हूँ, वेरिएबल कहता हूँ। अब variable, a variable varies every time, ठीक है। तो अब variable is a name of memory location, it is use to store data. ये क्या करता है, डेटा को स्टोर करता है। Its value can be changed, इसकी वैल्यू चेंज हो भी सकती है और इसको बहुत बार हम यूज़ भी कर सकते हैं, यानी कि बार बार एक ही वेरिएबल के अंदर हम डिफरेंट टाइप ऑफ डेटास को डाल सकते हैं। या एक बार मैंने नंबर डाल दिया वन, अगली बार मैं उसके अंदर दो डाल दूं, उसके बाद तीन डाल दूं, चार डाल दूं, पाँच डाल दूं, ये मेरे ऊपर निर्भर करता है। It is a way to represent memory location through symbol so that it can be easily identified. Syntax देख लेते हैं। अब मैंने डाला टाइप वेरिएबल लिस्ट। अब इसके अंदर वेरिएबल टाइप की लिस्ट कैसी है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा इंट और ये मेरा क्या है, ए, उसका वेरिएबल नेम है। यहाँ पे मैंने डेटा टाइप लिखा फ्लोट और इसके अंदर जो वेरिएबल होगा वो क्या होगा, बी नाम का होगा। यहाँ पर जो कैरेक्टर मैंने लिखा है वो क्या है, डेटा टाइप है, और ये क्या है, मेरा सी वेरिएबल नेम है। क्या है ये, वेरिएबल नेम्स। आगे देखोगे तो आगे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो ए बी सी हैं वो हमारे वेरिएबल्स हैं, इंट फ्लोट कैर हमारे क्या हैं, डेटा टाइप्स हैं। We can also provide values while declaring the variable. हम इनको जब डिक्लेयर करते हैं वेरिएबल्स को तो उसी टाइम पर डेटा भी उनका साथ में डाल सकते हैं, उनको असाइन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने क्या डेटा असाइन किया था इसके अंदर, इंट ए के बाद नहीं किया था, लेकिन यहाँ पर हम इस ए वेरिएबल के अंदर क्या डेटा डाल रहे हैं, टेन वैल्यू। इस बी की वैल्यू कितनी डिसाइड कर दी हमने, ट्वेंटी। इस एफ को ट्वेंटी पॉइंट एट और इस सी को हमने क्या कैरेक्टर दिया है, ए दिया है। अब वेरिएबल जो है उसको डिफाइन करने के भी तरीके होते हैं कि भाई वेरिएबल का नाम आप लिखोगे तो लिखोगे कैसे। क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि ये आपको एक वेरिएबल का नेम दे दिया, अब इस वेरिएबल का नेम सही है या गलत है। ये आपको अगर एक कोड दे दिया उसके अंदर आपको क्या दे देंगे, गलत वेरिएबल का नाम डाल के दे देंगे। अगर आपने उस कोड के अंदर एरर बता दी तो वेरी गुड है, आपको नंबर मिल गया। अगर आपने गलती से एरर नहीं बताई इसका मतलब है कि आपका नंबर कट गया। A variable name can start with alphabet. जो वेरिएबल का नेम है वो हमारा अल्फ़ाबेट यानी कि A B C D E F इनसे शुरू हो सकता है, एंड अंडरस्कोर ओनली, या फिर अंडरस्कोर से, या तो हम लिख दें एन एन यू एम नंबर, यानी कि मैंने पहले यूज़ कर लिया अंडरस्कोर और उसके बाद मैंने यूज़ कर लिया अल्फ़ाबेट्स का, या फिर मैं ऐसे कुछ कर सकता हूँ कि मैं लिख दूँ A B C underscore A B C, तो मैं इसको भी यूज़ कर सकता हूँ, ये भी मेरा वैलिड है। अब variable name can have alphabets, digits and underscore. एक वेरिएबल नेम के अंदर अल्फ़ाबेट्स भी हो सकते हैं, डिजिट्स भी हो सकते हैं और हमारा अंडरस्कोर भी हो सकता है। कैसे? अगर मैं कहता हूँ यहाँ पर वन नितिन, तो ये हमारा गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि जब बिगनिंग की बात करेंगे स्टार्टिंग के अंदर, तो हम स्टार्टिंग में या तो अंडरस्कोर का यूज़ कर सकते हैं या फिर अल्फ़ाबेट्स का। लेकिन एक बार हमने अल्फ़ाबेट को यूज़ कर लिया उसके बाद ए वन आप इसको वेरिएबल नेम असाइन कर सकते हो। No white space is allowed within the variable name. अब आप करते क्या हो कि भैया आपने एक बड़ा सा नाम लिया, जैसे कि मैं कहता हूँ यहाँ पर लिख दो आपका नाम है सुमित, ठीक है, और उसके बाद जब मैं कहता हूँ अपने सरनेम के साथ अपने वेरिएबल को नेम देना, तो आपने डाल दिया यहाँ पर स्पेस लिख के कुमार। तो भैया आप तो इसको डिफ्रेंशिएट करना चाहते हो, अलग-अलग दिखाना चाहते हो, लेकिन जो C LANGUAGE है वो जब आप वेरिएबल डिक्लेयर करोगे तो इस स्पेस को नहीं मानती है, तो ये वेरिएबल नेम आपका वैलिड नहीं होगा। ऐसे ही आप लिखना चाहते हो वहाँ पर N U M B E R number और वन, ये मेरा नंबर वन है वेरिएबल का। फिर आप लिखना चाहते हो नंबर टू, तो ये आपका नंबर टू आएगा। इसके अंदर आपने कहा कि मैं नंबर वन को और नंबर टू को ऐड करना चाहता हूँ, तो आपने इनको नाम क्या दे दिया, नंबर वन, यहाँ पे दे दिया नंबर टू। अब यहाँ पर जो आपने ब्लैंक स्पेस दिया है स्पेस बार दबाकर, वो इस वेरिएबल नेम को वैलिडेट नहीं करता है। इसका मतलब है कि या तो आप यहाँ पर अंडरस्कोर दे देते या फिर इस नंबर टू को इस नंबर के साथ ही लिख देते, तो ये आंसर हमारे सही हो जाते। अब नीचे एग्जाम्पल भी दिए हैं कि वैलिड वेरिएबल नेम्स क्या हो सकते हैं। हमने ए लिख दिया यानी कि अल्फ़ाबेट दे दिया, चल गया। हमने अल्फ़ाबेट के साथ स्टार्टिंग में क्या दे दिया है, अंडर क्या दे दिया है, अंडरस्कोर दे दिया है, वो भी चल सकता है। अगर मैं ए अल्फ़ाबेट पहले यूज़ करके फिर अगर नंबर यूज़ कर लेता हूँ तो वो भी मेरा वैलिड है। लेकिन इनवैलिड क्या है कि मैं डायरेक्ट नंबर को यूज़ करूँ या फिर मैं उन वेरिएबल के जो अल्फ़ाबेट्स थे या नेम था उनके बीच में वाइट स्पेस छोड़ दूँ, तो इस चीज़ को मैं क्या कहता हूँ, इनवैलिड वेरिएबल नंबर नेम। चौथी बात क्या आती है कि जो हमारे डेटा टाइप्स हैं, जो हमारे डेटा टाइप्स हैं या फिर हमारे जो कीवर्ड्स हैं, उस नाम से हम कभी भी क्या नहीं बनाते हैं, अपना वेरिएबल का नाम नहीं देते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको पता है कि लॉन्ग हमारा क्या है, एक डेटा टाइप है। लॉन्ग हमारा क्या है, एक डेटा टाइप है। अगर आप इस लॉन्ग से ही यहाँ पर क्या करते हो, वेरिएबल नेम डिक्लेयर करते हो, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, अवॉइड कर रहे हो रूल एंड रेगुलेशन को, ठीक है, वेरिएबल नेम बनाने के। अब type of variables in C, C के अंदर कितने टाइप्स ऑफ वेरिएबल होते हैं, तो इन्होंने बताया कि भैया सी के अंदर हमारे पास लोकल वेरिएबल भी होता है, ग्लोबल वेरिएबल भी होता है, स्टैटिक वेरिएबल भी होता है, ऑटोमेटिक वेरिएबल भी होता है और एक्सटर्नल वेरिएबल भी होता है। अब क्वेश्चन क्या दिया जाता है कि select one odd from the rest, यानी कि आपको चार ऑप्शन दे देंगे। यहाँ पर मैं कहता हूँ कि यहाँ पे चार ऑप्शन दे दिए, यहाँ पर आपसे कह दिया कि यहाँ पर ये ऑटोमेटिक की जगह आपको लिख दिया एक्सटर्न वेरिएबल। अब मुझे ये बताओ कि यहाँ पर कितने टाइप्स के वेरिएबल हमारे इसके अंदर सही हैं। आपको गलत आंसर चूज़ करना है, तो आपको पता होना चाहिए कि सी के अंदर एक होता है हमारा लोकल वेरिएबल, दूसरा होता है ग्लोबल, तीसरा स्टैटिक, चौथा होता है हमारा ऑटोमेटिक और पांचवा होता है हमारा एक्सटर्नल। आपको क्या कर देंगे, ऑटो लिख के दे देंगे और फिर कह देंगे कि क्या ये वेरिएबल का नाम सही है, नहीं, ऑटोमेटिक है तो ऑटोमेटिक है, एक्सटर्नल है तो एक्सटर्नल है। अगर एक्सटर्न होगा कहीं पे तो वो एक्सटर्न की तरह ही यूज़ किया जाएगा। अब लोकल वेरिएबल के बारे में क्या बता रहा है कि भैया हमने एक फंक्शन ले लिया, और यहाँ पे क्या कहता है डेफिनेशन के अंदर, a variable that is declared inside the function. Local variable क्या है? जो फंक्शन के अंदर क्या किया जाए, डिक्लेयर किया जाए, उसको हम क्या कहते हैं, लोकल वेरिएबल। कैसे? यहाँ पर एक फंक्शन लिया f1, ये फंक्शन का नाम हो गया। अब इस फंक्शन के अंदर हमने क्या कर दिया, इस वेरिएबल नेम को जो x है इसको हमने यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया और इसको वैल्यू असाइन कर दी हमने 10। तो इस टाइप की इनिशियलाइजेशन को हम क्या कहते हैं, लोकल वेरिएबल कहते हैं। इस टाइप के इनिशियलाइज वेरिएबल को हम क्या कहते हैं, लोकल वेरिएबल। अब ग्लोबल वेरिएबल क्या है? जो हमारा विद इन द फंक्शन ना हो, जो हमारा विद इन द फंक्शन ना हो, यानी कि फंक्शन की बाउंड्री से बाहर हो। इसका मतलब है कि यहाँ पर हमारा देखो, यहाँ पर हमारा फंक्शन था, अब इस फंक्शन के बाद तो हमने यहाँ पर लोकल वेरिएबल दे दिया, लेकिन एक वेरिएबल हमने यहाँ पर भी तो डिक्लेयर किया है फंक्शन से पहले, तो इसी फंक्शन को हम क्या कह देते हैं यहाँ पर, global variable. A variable that is declared outside the function or block is called a global variable. Any function can change the value of the global variable. अब यहाँ पर ग्लोबल वेरिएबल की कोई भी वैल्यू चेंज कर सकता है, <coughs> कोई भी फंक्शन इस ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू चेंज कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जब लोकल वेरिएबल था तो क्या कोई दूसरा फंक्शन इस ग्लोबल वेरिएबल को यूज़ कर पाता? नहीं कर पाता। इसका मतलब क्या है कि ग्लोबल वेरिएबल को हर कोई एक्सेस कर सकता है। फिर आते हैं हम अपने स्टैटिक वेरिएबल पे। A variable that is declare with the static keyword. अब जो वेरिएबल हमारा स्टैटिक कीवर्ड के साथ होता है उसको हम क्या कह देते हैं, स्टैटिक वेरिएबल कह देते हैं। वो क्या कहलाता है, static variable. It retains its value between multiple function call. ये अपनी जो वैल्यू होता है, जो वैल्यू इसको असाइन की होती है, वो अपनी एज इट इज़ रखता है, चाहे उसके साथ कुछ हो जाए। जैसे कि एग्जाम्पल लिया, फंक्शन के अंदर हमने क्या कर दिया, एक लोकल वेरिएबल डाल दिया, ये तो हमारा लोकल वेरिएबल हो गया। उसके बाद हमने क्या कर दिया, जो अलग वेरिएबल लिया था y, इस y वेरिएबल को हमने क्या कर दिया, स्टैटिक कर दिया। और इस y वेरिएबल के अंदर हमने क्या वैल्यू डाली, 10। हमने क्या किया, x के अंदर x प्लस वन कर दिया, यानी कि एक का इंक्रीज किया, और y के अंदर हमने क्या किया, y प्लस वन किया। अब मुझे ये बताओ कि यहाँ पर जब रिजल्ट आएगा तो वो रिजल्ट क्या आने वाला है। तो ये क्या कहता है कि जो वैल्यू आएगी हमारी, if you call this function many times the local variable will print the same value for each function call. अब ये क्या करेगा, हर बार सेम रिजल्ट प्रिंट करेगा हर किसी के लिए, क्योंकि भैया यहाँ पर int x is equal to ten था, x is equal to ten plus one eleven, आगे गया, x ने प्रिंट कर दिया, वापस दोबारा जाएगा, दोबारा देखेगा तो ये क्या करेगा, दोबारा से 11 प्रिंट करेगा, और तीसरी बार जाएगा तो ये क्या करेगा, 11 प्रिंट कर देगा। लेकिन but the static variable will Print the incremented value in each function call. लेकिन ये क्या करेगा, इंक्रीमेंटेड वैल्यू को ही करेगा। अगर ये फंक्शन तीन बार चलाते हैं हम बार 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 यहाँ पर, तो ये कितनी बार, अगर एक बार आया यहाँ पर y is equal to ten, अब ये टेन जो है इसके अंदर प्लस वन कर दिया, इसका मतलब कि यहाँ पर y की वैल्यू क्या हो गई है, अब इलेवन हो गई है। प्रिंट क्या हुई हमारी इलेवन। वापस दोबारा से फंक्शन को कॉल किया तो अब इलेवन के अंदर क्या ऐड हो जाएगा, वन, तो ये हो गया ट्वेल्व, ये वैल्यू यहाँ पर चली गई, ये ट्वेल्व हो गई। अगली बार ट्वेल्व के अंदर दोबारा से ये फंक्शन से आएगा तो ये क्या कर देगा, थर्टीन। तो हमारे को क्या रिजल्ट मिलेगा, eleven, twelve, thirteen and so on. जितनी बार हम फंक्शन को कॉल करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे, उतनी बार हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसके अंदर इंक्रीमेंट हो जाएगा। ऐसे ही हमारा ऑटोमेटिक वेरिएबल है जिसका कीवर्ड क्या होता है हमारा ऑटो, जिसका कीवर्ड क्या होता है हमारा ऑटो होता है। अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे ऑटो कीवर्ड का यूज़ किया है। इस डेटा टाइप हमारा क्या है, इंटीजर है, y हमारा वेरिएबल का नेम है और ट्वेंटी वैल्यू इसके अंदर असाइन की गई है, ठीक है। फिर आता है हमारा एक्सटर्नल वेरिएबल। इसके लिए जो कीवर्ड होता है वो याद होना चाहिए, ऑटो के लिए जो ये होता है वो याद होना चाहिए, ऑटो, ठीक है। तो एक्सटर्न इसका हमारा कीवर्ड होता है, एक्सटर्न कीवर्ड हमने यूज़ कर लिया। इसको कहाँ पे यूज़ करते हैं, we can share a variable in multiple C source file by using an external variable. हम क्या कर सकते हैं, वेरिएबल्स को शेयर कर सकते हैं किधर पे, मल्टीपल सी सोर्स फाइल्स के अंदर। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे फॉर्मेट स्पेसिफायर को। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day.